नमस्कार दोस्तों, मैं अश्विनी पांडे, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। नाउ हाल ही में क्या हुआ है कि इंडिया ने इनवाइट किया है जो शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन का एक मीटिंग होना है Goa में, वहाँ के लिए Pakistan को और जो भी शंघाई ऑर्गेनाइजेशन कॉरपोरेशन के कंट्रीज़ हैं, चाइना वगैरह को। इसमें क्या होता है, विदेश मंत्री को इनवाइट किया जाता है, यानी इंडिया ने Pakistan के bilawal Bhutto को इनवाइट किया है। लेकिन अब क्या है कि बहुत कम चांस है कि bilawal Bhutto आने वाले हैं, क्योंकि ये न्यूज़ पहले से ही आ रही है कि Pakistan की तरफ से कोई नहीं भाग लेने वाला है इस मीटिंग में। अब क्या है कि मई तक sco की मीटिंग होगी इंडिया में और उसमें सारे देशों के प्रधानमंत्री आते हैं जो भी सदस्य देश हैं शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के। उसमें शहबाज शरीफ का इंडिया आना होना चाहिए, क्योंकि ऐसे देखा जाए जिस तरह से नियम है। फिलहाल के लिए उज़्बेकिस्तान में इंडिया के प्राइम मिनिस्टर भी गए थे और Pakistan के प्राइम मिनिस्टर भी गए थे और प्रेसिडेंट गए थे शी जिनपिंग चाइना के। अभी हाल ही में सऊदी अरेबिया की मीडिया से बातचीत करते हुए शहबाज शरीफ ने कहा था कि इंडिया के साथ में हम रिलेशन अच्छा करना चाहते हैं और इन द फ्यूचर हम कुछ अपनी तरफ से मतलब अगवानी करेंगे इस रिलेशन को ठीक करने में। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि पीएमओ ऑफिस ने Pakistan की इस पर सफाई दे दी और बोला कि नहीं, जब तक वो जो इंडिया ने 317 आर्टिकल हटा दिया है जम्मू कश्मीर से उसको रिजोल्व नहीं करेगा जब तक हम इंडिया से कोई बातचीत नहीं करेंगे। लेकिन शहबाज शरीफ ने वहाँ पर बोल दिया था। उसके बाद में ये क्लेरिफिकेशन आया पीएमओ ऑफिस से। इंडिया का कहना है कि जब तक आतंकवाद को बढ़ाना बंद नहीं करेगा Pakistan तब तक हम बात उससे नहीं करेंगे। दुनिया भर के जो एनालिटिक्स हैं और जो geopolitics को समझते हैं वो कहते हैं कि Pakistan को इंडिया के साथ में अपने रिलेशन अच्छे कर लेने चाहिए। आजकल क्या है, Pakistan की स्थिति बहुत डाउन हो गई है। 7 दिन का ऑयल खरीदने का उसके पास पैसा, उसके बाद अगर कुछ कहीं से हेल्प नहीं आता है तो Pakistan पूरी तरह से ठप पड़ जाएगा। क्योंकि आप देख के चलो कि एनर्जी का जो चैन है वो एक बार अगर टूटेगा तो पूरे देश में जहाँ का तहाँ सब कुछ वैसे ही रह जाएगा, क्योंकि कुछ भी विदाउट एनर्जी के नहीं हो सकता किसी भी देश में। ये एक कॉमन सी बात है, क्योंकि एनर्जी के बल पर एक इकोसिस्टम है जो डेवलप किया जाता है हर एक देश में, और अगर वो एक बार टूट जाता है तो फिर बहुत प्रॉब्लम आती है, इकोनॉमी एकदम से रुक जाती है। Pakistan की इकोनॉमी की वैसे ही इतनी हालत ख़राब है कि वो ऑलरेडी आईसीयू में है। देखो Pakistan के लोग क्या सोचते हैं इससे फ़र्क नहीं पड़ता, Pakistan का जो पॉलिटिकल रिजीम है वो क्या सोचता है, लेकिन ये Pakistan की आर्मी जो है वो Pakistan को इंडिया के साथ रिलेशन अच्छा नहीं करने देगी, ये क्लियर बात है। क्योंकि अगर अंधेरा नहीं रहेगा तो आपका टॉर्च कैसे बिकेगा। अगर इंडिया के साथ में Pakistan का कॉन्फ्लिक्ट नहीं रहेगा तो फिर Pakistan में पाकिस्तानी आर्मी की इज्जत क्यों करेगा कोई? क्योंकि Pakistan की आर्मी भी ये सोचती है कि अगर इंडिया के साथ कॉन्फ्लिक्ट रहेगा तो पाकिस्तानियों को मैं ये बोलूँगा इंडिया आ रहा है, छीन लेगा पूरा लाहौर तक, इसलिए आप हमें पैसा दो और हमारा पूरा ध्यान रखो और हम आपका ध्यान रखेंगे। एक तरह से इस तरह से आर्मी काम करती है कि लिटरली इंटरफेरेंस करती है पॉलिटिकल इशू में। देखो ये मैं नहीं कह रहा हूँ, कोई प्रोपोगंडा की बात नहीं है, दुनिया में मान्यता प्राप्त चीज़ है कि जो Pakistan की आर्मी है उसको ज़्यादा पावर मिला हुआ है, जैसे कि म्यांमार की आर्मी को ज़्यादा पावर मिला हुआ है, ऐसे ही। अब इसमें क्या है कि शहबाज शरीफ बहुत लेस पॉसिबिलिटी है कि वो इंडिया में आएंगे sco की समिट के लिए। जी ट्वेंटी का होना है, उसमें Pakistan का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, वो सितंबर में होगा। लेकिन जो sco की समिट है वो मई में हो सकती है, क्योंकि दिसंबर में इंडिया के 2-3 स्टेट में स्टेट का चुनाव होना है, इस वजह से दिसंबर और अक्टूबर नवंबर में तो हो नहीं पाएगा, इस वजह से मई में ही sco की समिट हो सकती है, ज़्यादा इस चीज़ का चांस है। और सितंबर से अक्टूबर के बीच में जो जी ट्वेंटी का मीटिंग है वो भी हो जाएगा, उसमें तो Pakistan आता नहीं है। लेकिन अब मैं कहना क्या चाह रहा हूँ कि Pakistan की आर्मी तो कभी भी नहीं चाहेगी कि इंडिया के साथ में रिलेशन सही हो जाए Pakistan का, क्योंकि अगर ऐसा हो गया तो वो जो अंधेरे में अपना टॉर्च बेचती है बिकना बंद हो जाएगा और उसकी कोई उपयोगिता नहीं रह जाएगी। क्योंकि एक बहुत ही सोची समझी टर्म यूज की जाती है पॉलिटिकल साइंस में कि अगर आपके पास यूटिलिटी है तो ही लोग आपको पूछेंगे, अदरवाइज आपको नहीं पूछेंगे, यानी उपयोगिता ही आपका पहचान बनती है। Pakistan की आर्मी की उपयोगिता यही है कि इंडिया के साथ Pakistan का हमेशा से कॉन्फ्लिक्ट रहे तो Pakistan की आर्मी को इज्जत मिलता रहेगा, अदरवाइज उनकी कोई इज्जत करने वाला है नहीं। और उनका जो अंदर ही पॉलिटिक्स चलता रहता है और उनके जो आर्मी चीफ होते हैं वो मिलीनियर बिलीनियर बन के रिटायर्ड होते हैं, वो सब नहीं हो पाएगा। लेकिन क्या इंडिया को इस बात पे ध्यान देना चाहिए? मान लो कल को शहबाज शरीफ इंडिया आ ही जाते हैं या bilawal Bhutto जरदारी आ जाते हैं इंडिया, तो इंडिया को इस मुद्दे पे अगर वो सामने से बातचीत करते हैं कि नहीं सब कुछ सही कर लेते हैं, हमारे यहाँ लोग भूखों मर रहे हैं और बहुत ज़्यादा किल्लत है गेहूँ वगैरह की, तो इंडिया प्रोवाइड करवा दे ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पर या कुछ ऐसा क्रेडिट दे दे, लोन वगैरह दे दे, तो क्या इंडिया को देना चाहिए? अगर आतंकवाद का इशू वो अभी भी रिजॉल्व नहीं कर पाया है अच्छे से, दुनिया जानती है कि जितने आतंकवादी हैं सारे Pakistan में भरे पड़े हैं, तो क्या इंडियन गवर्नमेंट को उसका सहयोग करना चाहिए इस मुद्दे पर? क्योंकि तीन चार परसेंट इंडिया में लोगों का माइंडसेट इस तरह से है कि Pakistan बहुत बुरी स्थिति में है, थोड़ी मदद इंडिया को कर देनी चाहिए। कल को कोई एक धमाका हो गया, उन चार पाँच परसेंट जो लोगों का माइंड ये कह रहा है कि थोड़ी बड़ी मदद कर देनी चाहिए Pakistan की, गवर्नमेंट पर निशाना साधना शुरू कर देंगे कि आप उनका सपोर्ट कर रहे हो, उनको फीड कर रहे हो और उधर वो आतंकवादी हमले करवा रहे हैं। तो लोगों का माइंडसेट अचानक से बदल जाता है, तो इस वजह से गवर्नमेंट को भी सोचना पड़ता है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना क्या इंडिया को भी ये शर्त हमेशा के लिए उनके दिमाग में फीड कर देना चाहिए कि जब तक आप आतंकवाद को नहीं पकड़ोगे और नहीं बंद करोगे आतंकवाद को फाइनेंस करना, तब तक हम आपसे बात नहीं करेंगे, चाहे आप सामने से ही क्यों ना हो बात करने। क्योंकि ओबियसली इंडिया को Pakistan की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन Pakistan को अगर कोई बचा सकता है प्रेजेंट टाइम में तो इंडिया से अगर उसके रिलेशन अच्छे होते तो पहली बात तो ये कि इस दशा पे वो पहुंचता ही नहीं। आप लोग लिखना अपनी राय कमेंट बॉक्स में, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।